नमस्कार, मैं प्रवेश गौतम और आप सबका स्वागत है छुपा खेल विद प्रवेश में। ईमानदार हैं तो छोड़ दीजिए पश्चिम मध्य रेलवे। क्या यह सही है? बताता हूं। तबादला उद्योग, इस तरह के आरोप आपने राज्य सरकारों में, विशेषकर मध्य प्रदेश में बहुत सुने होंगे, अन्य राज्यों में भी। जो विपक्ष में होता है वो सत्ताधारी दल पर आरोप लगाता है। पर क्या रेलवे में भी कुछ ऐसा ही उद्योग चल रहा है जिसमें किसी का भी कभी भी बिना नियम के तबादला किया जा सकता है? आप सोचेंगे ऐसे कैसे कह रहा हूं मैं, रेलवे में तबादला उद्योग? इसका जवाब शायद हां ही होगा, क्योंकि पश्चिम मध्य रेलवे के महाप्रबंधक सुधीर कुमार गुप्ता जी जब से इस पद पर बैठे हैं, ऐसे कई उदाहरण सामने आए हैं जो उनकी कार्य प्रणाली पर सवालिया निशान लगा रहे हैं। हालात इस कदर बिगड़ चुके हैं कि ईमानदार अधिकारियों और कर्मचारियों को बिना कोई ठोस आधार के कार्यकाल पूरा होने से पहले ही तबादला तक कर दिया जाता है और आवाज उठाने पे धमकी दी जाती है सीआर बिगाड़ने की। वहीं जो भ्रष्ट हैं, जिनके खिलाफ घोटालों के प्रमाण उपलब्ध हैं, विजिलेंस जांच कर रही है, उनको मनचाही पोस्टिंग में नियम विरुद्ध तरीके से पदस्थापना तक दी जा रही है। यहां तक कि बचाया भी जा रहा है कि इसी शहर में रहें। अर्थात यह इशारा है कि ईमानदार अधिकारियों के लिए शायद पश्चिम मध्य रेलवे में अब कोई विशेष स्थान नहीं रह गया है। मैं आपको ऐसे चार मामलों के उदाहरण दूंगा, उनसे अवगत कराऊंगा चार एपिसोड में, जिनमें से दो ईमानदार अधिकारियों के कार्यकाल पूरा होने से पहले ही जो तबादला किया गया है उसके बारे में बताऊंगा और दो उनके बारे में बताऊंगा जिनके खिलाफ भ्रष्टाचार के प्रमाणित आरोप हैं, यहां तक कि एक को सजा तक मिल चुकी है, फिर भी उनके लिए तबादलों का कोई नियम नहीं है और पूरी तरह से संरक्षण दिया जा रहा है। एक निवेदन है मेरा आपसे कि मेरे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें और पसंद आए तो शेयर जरूर करें, क्योंकि सिर्फ आपके इस बेल आइकन दबाने से मुझे मेरा मेहनताना मिल जाता है। देखते रहिए छुपा खेल, क्या रेलवे जीएम के नेतृत्व में पनप रहा है तबादला माफिया और जीएम साध रखे हैं चुप।
स्वागत है। आज पहला मामला बताता हूं, उदाहरण सहित, कागजों सहित। उसके बाद अगले तीन पार्ट में बाकी के तीन मामले बताऊंगा और निर्णय फिर आप लीजिएगा, क्या ये तबादला उद्योग है या निष्ठा पर प्रश्न चिन्ह खड़ा हो रहा है। बहरहाल, मार्च 18 मार्च 2020 को एक आदेश है 67 ऑब्लिक 2020, जिसमें सिग्नलिंग के एक अधिकारी संजीव तिवारी की पदस्थापना सीवीओ, जी हां, विजिलेंस अधिकारी के पद पर की गई थी। रेलवे बोर्ड के विजिलेंस विभाग के नियम अनुसार, मैनुअल अनुसार, इसको कहते हैं IRVM, Indian railway vigilance manual. इसी मैनुअल में चैप्टर 8 में क्लॉज नंबर 822 आई में स्पष्ट लिखा हुआ है कि किसी भी विजिलेंस अधिकारी को उसके कार्यकाल जो तीन साल का होता है वो पूरा होने से पहले नहीं हटाया जा सकता। और यदि किसी विजिलेंस अधिकारी को तीन साल से पहले हटाना है तो रेलवे बोर्ड के विजिलेंस और सीवीसी की अनुमति लेनी होगी, कॉन्फ्रेंस लेना होगा और उनको बताना होगा। लेकिन संजीव तिवारी को दो वर्ष दो महीने के कार्यकाल के बाद ही सीवीओ विजिलेंस अधिकारी के पद से हटा दिया गया। सूत्रों का दावा है कि संजीव तिवारी एक ईमानदार अधिकारी हैं, किसी के भी दबाव में कोई गलत काम नहीं करते, इसलिए उनको सीवीओ जैसे महत्वपूर्ण पद पर बैठाया गया। परंतु सूत्रों ने आगे बताया, महाप्रबंधक सुधीर कुमार गुप्ता के कुछ खास लोग, कुछ खास लोग सूत्रों का दावा है, नहीं चाहते थे कि संजीव तिवारी इस पद पर बने रहें, क्योंकि संजीव तिवारी कुछ ऐसे मामलों की जांच कर रहे थे जिसमें कुछ बड़े अधिकारी जो संभवतः जीएम के खास हैं, अधिकारियों की पोल खुल सकती थी, यानी उनके भ्रष्टाचार की पोल खुल सकती थी। क्योंकि संजीव तिवारी किसी दबाव में काम करने वाले अधिकारी नहीं माने जाते हैं, ऐसे में इन्हें पद से हटाना ही सीधा तरीका था संभवतः उन भ्रष्टाचारियों को बचाने। बस फिर क्या था, इनके तबादले की फाइल तबादला माफिया के कहने पर चल गई और जीएम सुधीर कुमार गुप्ता ने इन्हें त्वरित सीवीओ पद से हटा दिया। 23 अगस्त 2022 को 228 ऑब्लिक 2022 आदेश। सूत्रों का यह भी कहना है कि किसी खास को इनके पद पर बैठाने के लिए भी समय से पहले महाप्रबंधक सुधीर कुमार गुप्ता ने संजीव तिवारी को पद से हटा दिया।
सूत्रों ने यह भी बताया कि जीएम सुधीर कुमार गुप्ता अपने पद और उसकी पावर का दुरुपयोग करते हुए संजीव तिवारी को रेलवे बोर्ड के विजिलेंस विभाग से, जो आईआरवीएम में उल्लेखित है, बिना अनुमति के ही हटा दिया। विजिलेंस विभाग से कोई कॉन्फ्रेंस नहीं लिया, ऐसा हमारे सूत्रों का दावा है। The current story ने जब सवाल पूछा तो जीएम साहब चुप्पी साध गए। इनकी चुप्पी इशारा कर रही है कि पश्चिम मध्य रेलवे में माफिया, तबादला माफिया सक्रिय है और लेन देन करके किसी को भी कहीं भी बैठाने के लिए सामर्थ्य है। और यदि ऐसा नहीं है, सूत्रों के दावे यदि गलत है, तो महाप्रबंधक सुधीर कुमार गुप्ता जी बताएँ कि वह मीडिया के सवालों के जवाब क्यों नहीं देते। उनकी चुप्पी बहुत कुछ इशारे कर रही है। खैर, ये तो था पहला पार्ट संजीव तिवारी जी का नियम विरुद्ध समय से पहले तबादला करने का। इसके बाद तीन और मामलों का आपको उदाहरण दूँगा अगले एपिसोड में। संतुलन बनाऊँगा, दो ईमानदार अधिकारियों के बारे में बताऊँगा कि समय से पहले बिना ठोस आधार के उनका तबादला किया गया, और दो ऐसे भ्रष्ट अधिकारियों की बात करूँगा जिनको पूर्ण रूपेण लगभग संरक्षण दिया गया। और महाप्रबंधक सुधीर कुमार गुप्ता जी ने चुप्पी साध ली और मीडिया के सवालों पे जवाब के जवाब नहीं दे रहे। ऐसे में सूत्रों के दावे जो हैं वो काफी हद तक सही होते जा रहे हैं। चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, अगले पार्ट में ऐसा ही एक और उदाहरण दूँगा। टेन्योर से पहले यानी कार्यकाल से पहले ईमानदार अधिकारी का बिना किसी ठोस आधार के तबादला कर दिया गया। बहुत बहुत धन्यवाद।